जय श्री राम सभी भक्तों को जय माता की। फिर एक नई वीडियो के साथ हाजिर हो गए हैं और आज की जो हमारी वीडियो है इसमें आप बताइए कि पितृ दोष का निवारण करने से हमें क्या-क्या लाभ होते हैं। आप लोग भी जो है पितृ दोष का निवारण करते होंगे या करवाते भी होंगे तो उससे आपको क्या बेनिफिट होगा। आज की वीडियो इसी विषय पे है, अंत तक बने रहिए तभी आपको सारी वीडियो समझ में आती है। और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, पहली बार ही देख रहे हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके रखिए ताकि आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन जो है आपके फोन में तुरंत पहुंच जाए। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। जय श्री राम।
जय श्री राम, जय श्री बालाजी महाराज। पितृ दोष के निवारण, मानो निवारण, आप ये सोचो कि आपको लाभ क्या होगा, और लाभ ही लाभ होगा, क्योंकि एक ऐसा दोष जिस दोष के बारे में हम जानते नहीं है, एक ऐसा दोष जो हमारे पितरों के द्वारा किया गया है या हमारी कुंडली में पितृ दोष है या किसी भी प्रकार का ऐसा दोष है, मातृ दोष है, गुरु दोष है, जो भी दोष है, मानो कोई भी दोष आपकी कुंडली में हो, वो उन दोषों का निवारण करने के आपको उपाय करने से क्या-क्या लाभ होगा।
करने के
देखिए, लाभ तो इतने होंगे जो आप गिनते गिनते थक जाओ। सबसे पहली बात, अगर किसी व्यक्ति को मान लीजिए, अगर कोई व्यक्ति दारू बेच रहा है और दारू बेचता है, दारू बेचते बेचते अगर वो रोज दारू बाल्टी में लेकर जा रहा है तो लोग कहते हैं कि ये तो दारू बेचता है तो ये दारू ही लेकर जा रहा होगा। अगर किसी दिन दूध भी लेकर जा रहा होगा तब भी लोग दारू ही समझेंगे। जिस व्यक्ति के ऊपर ये दोष उत्पन्न हो जाते हैं, मातृ दोष, पितृ दोष, ये उनके ऊपर देवी देवताओं की कृपा का जो है स्टॉप लॉस लगाता है। देवी देवताओं की कृपा जो है मानो जैसे कि रुक जाती है, उस दौरान कुल देवी देवता की कृपा नहीं प्राप्त होती और उसके बाद कुल देवी की कृपा नहीं प्राप्त होती, श्रेष्ठ देव पितरों की कृपा नहीं प्राप्त होती, तो वो व्यक्ति जो है दरिद्र अवस्था के अंदर जो है रहता है और उसके कार्यों में रुकावट रहती है।
रुक जाती, पितरों के।
घर में खाने में बाल निकलने लग जाते हैं, घर की स्थिति बहुत माहौल जो है तनावपूर्ण हो जाता है। जो पितृ दोष था वो सुदामा को था। सुदामा के घर में दरिद्रता आई हुई थी, आपने देखा होगा कि कितनी दरिद्रता सुदामा के घर में थी। तब वो जब चावल लेकर, देखिए उन्होंने किया क्या, मुट्ठी भर चावल से, मुट्ठी भर चावल से अक्षत से पितृदोष को उतारण कर दिया। कैसे किया? जब भाव की कोई भी चीज होती है हमारे घर में, हम अपने इष्ट अपने आराध्य को मनाने के प्रयास करते हैं, क्योंकि पता है कि भगवान राम हर मरने के बाद जो भी आत्मा है राम में विलीन होना चाहती है। और भगवान राम जो है धरती के संहार, आपको पता है कि इस धरती पर उनके नाम से कलयुग केवल नाम आधारा, सुमर सुमर नर उतरे पारा। जो व्यक्ति मरते वक्त या अपने पितरों को राम नाम की जाप भी देता है, राम नाम की पूजा देता है, उससे भी पितृदोष जो है तर्पण होता है, शांत होता है। अब पितरों के द्वारा भी अगर कोई कुकर्म किया हुआ होता है उससे भी पितृदोष लगता है।
अगर पितरों मान लो खानदान में कोई ऐसा, जैसे कि राजा सगर के साठ हजार पुत्र थे, तो उसमें क्या होता कि साठ हजार जो पितृ थे वो किनके थे?
पुराने बुजुर्गों ने।
मान लो राजा दिलीप के, और उसके बाद भगीरथ के, उसके बाद रघु के, भगवान राम के। तो भगीरथ ने क्या कहा कि सोचा कि ये तो यार ऐसा तो होगा नहीं कि कोई तो ऐसा साधन होगा जिससे पितरों का तर्पण हो सके। तो उन्होंने गंगा का आह्वान किया, गंगा का आह्वान कर कर पितरों, अपने पितरों को तर्पण दिलवाया पाप नाशिनी गंगे से। तो उसी प्रकार से हमारे ऊपर अगर कोई दोष उत्पन्न हुआ गया है, अगर हम उस दोष का निवारण करते हैं, हमारी तरक्की को कोई नहीं रोक पाएगा, कोई भी नहीं रोक पाएगा। क्या आपके माता पिता, आपके जो माता पिता हैं, क्या कभी आपका बुरा सोच सकते हैं? नहीं सोच सकते। माता कभी आपका बुरा सोच सकती है, पुत्र का पुत्र हो सकता है, लेकिन माता कभी कुमाता नहीं होती है। तो इसी प्रकार से आप सोचिए कि जिस देव शक्ति ने आपको जन्म दिया और उनकी पूजा क्या आपका आधार नहीं होना चाहिए? तो इसीलिए अगर हम अपने पितरों के लिए कोई भी कार्य करते हैं, कोई भी पूजन करते हैं, पितृदोष का निवारण करते हैं, या कोई भी कार्य उनके प्रति सोचते हैं, करने की मन में ठानते हैं, अमावस्या पे जो भी, वैसे तो मैं बताऊंगा इस पर, अमावस्या का दिन जो है पितरों का श्रेष्ठ दिन माना जाता है, और सोमवार का दिन भी पितरों का श्रेष्ठ दिन मानता है।
अमावस्या करते हैं जैसे,
माना जाता है कि सोमवती अमावस्या, शनिचरी अमावस्या पितृदोष के निवारण के लिए सबसे ज्यादा उपयुक्तशाली होती है। और जैसे कि आपको पता है कि कल शिवरात्रि भी है, तो पितृदोष के निवारण के लिए शिवरात्रि भी जो है प्रमुख मानी गई है। इसी प्रकार से रामनवमी या कोई भी नवदुर्गा के जो नवदुर्गा के दिन आते हैं तब भी, या कोई भी ऐसा समय होता है, सावन मास का भी समय होता है, उस समय भी पितरों का तर्पण होता है।
या पितृपक्ष,
या पितृ पक्ष तो है ही, क्योंकि पितृ पक्ष के अलावा तो और दिन तो पितृ स्वयं धरती पर उस समय लेने के लिए आते हैं आपसे, तो पितृ पक्ष का समय हो गया। इसी प्रकार से दीपावली का बड़ी अमावस्या का समय हो गया।
होली का हो गया,
इसी प्रकार से कोई ऐसा होली, होली का समय हो, मतलब जो भी तीज त्योहारों के दिन होते हैं, अगर आप कुछ भी उनके नाम का करते हो तो हमारे घर से वो एक उतारा भी होता है एक किस्म का। हमारे आपके हृदय खुद बोलेगा, अपने हाथों से कुछ ना कुछ दान निकाल दीजिए, कुछ भी कीजिए, फिर आपकी तरक्की ऐसी कृपादायक होगी, फिर देखना कि आपको खुद एक एहसास होगा। अभी आपने एक चीज देखी, मुकेश अंबानी के लड़के की शादी है, जो कि अनंत अंबानी है। उसने देखा कि उसका नाम भी अनंत है और परमात्मा की कृपा देखो, उसके मन में एक ऐसी भावना आई, 200 हाथियों को वो खिचड़ी खिला रहा है, 200 हाथियों के लिए खिचड़ी बनवा रहा है, एक अलग से स्पेशल जू उसने बनवाया, कोई बिजनेस के प्रति नहीं दिखाया, अलग से जू दिखाया, जानवरों के प्रति सोचा।
जानवरों के लिए सहानुभूति।
तो इस प्रकार से सोचिए कि क्या उनके पास कोई धन की कमी है? धन की कोई कमी नहीं है, लेकिन वो अगर इस प्रकार का एक अमीर बाप का लड़का अगर ऐसे कार्य कर रहा है तो ये सोचिए कि उसके मन में ये भावना कहां से आई। ये कहीं ना कहीं माँ बाप के संस्कार होते हैं। ऐसे ही संस्कार अगर आप अपने पुत्र को दोगे तो आपके ऊपर भी क्या पितृ दोष लगेगा, क्या मातृ दोष लगेगा, और क्या किसी प्रकार का दोष उत्पन्न हो सकता है। सभी दोष का निवारण होगा। हमारे हाथ से जीव जंतुओं के प्रति कुछ ना कुछ दान जरूर निकलना चाहिए। गौ की रोटी अपने घर में अनिवार्य है। जब आप गौ की रोटी देते हो तो थोड़े से अक्षत एक अमावस्या के दिन गांठ बांध लीजिए। मैं आज एक बहुत बड़ा उपाय आपको देके जा रहा हूं। अमावस्या के दिन कम से कम ग्यारह आपने चावलों के चावलों को उबाल के ना, चावलों को उबाल के उसमें थोड़ा थोड़ा नारियल का बुरादा डालकर और उसकी ना मुट्ठी बनाकर, ऐसे मुट्ठी बनाकर लड्डू बनाने हैं और सफेद रंग के और काले रंग के तिल उसमें थोड़े से डालने हैं।
पेड़े।
ये ग्यारह लड्डू जो है आप एक पत्थर पे रखकर किसी भी गौशाला में जाकर गौ को खिला दें। आपके ऊपर कितने से बड़े से बड़ा अगर पितृ दोष होगा उसका भी निवारण होने लग जाएगा उसी क्षण से। और पितृ अगर आपके कृपादायक होते हैं, अगर सूर्य देव पितृ की कृपा हो जाती है, उसके अंदर नारायण पितृ की कृपा हो जाती है आपके ऊपर, ये देव श्रेणी में ही आते हैं। जैसे हमारे घर में ऊत पितृ होता है, इसी प्रकार से जब ये पितृ देव श्रेणी में आ जाते हैं तो आपकी चढ़ती कला कर देते हैं। परमात्मा की कृपा, कुल श्रेष्ठ देवी की कृपा, कुल श्रेष्ठ देवता की कृपा आपके घर में होने लग जाती है। पितरों देखो, कोई खाने का भूखा नहीं है, देवी देवता भी खाने का। हमने भगवान तो देखे नहीं, लेकिन अपने माता पिता जरूर देखे हैं, तो वो हमारे लिए पूजनीय है। हमारे दादा, हमारे परदादा, हमारे बुजुर्ग, अब उनके प्रति जैसे उन्होंने कैसे भी कर्म किए हों आपके साथ, कैसे भी आपको कष्ट दिए हों, किसी भी प्रकार का, लेकिन आपका जो कर्तव्य है वो आपको समझना चाहिए। जिस प्रकार से जब आपको पता है भीष्म पितामह जो था उनका दादा परदादा था, इनका पांडवों का, तो पांडवों ने कहा तात श्री सामने खड़े हैं, मेरे गांडीव कांप रहा है, मेरा गांडीव कांप रहा है। भगवान श्री कृष्ण ने तुरंत कहा कि गांडीव कांपने से कुछ नहीं होगा, गांडीव कांपने से कुछ नहीं। जब भगवान अपने नियम के अनुसार जो है, लेकिन संस्कार उनके अंदर से तब भी खत्म नहीं हो रहे थे, तब भी संस्कार खत्म नहीं होते।
फल दे।
और एक जगह कौरव थे, उन्होंने क्या अत्याचार किया था, ये संस्कारों के ऊपर बात होती है सारी। तो पितरों की कृपा अगर आप चाहते हो तो अपने घर में ये कार्य कीजिए, और पितरों की कृपा अगर आपके ऊपर हो जाती है तो आपकी बल्ले बल्ले करने से कोई नहीं रोक सकता। स्वयं आपके माता पिता आपके हित के लिए चाहते हैं, परमात्मा आपको एक मार्गदर्शन देता है, अगर उस को आप समझ जाते हो तो आप कृपादायक हो गए होगे। तो बोलिए जय सीताराम, जय श्री बालाजी।